नमस्कार दोस्तों, Jaiwal point के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बात करेंगे RRB EXAM CALENDAR को लेकर के। आरआरबी ने अपना एग्जाम कैलेंडर डिक्लेयर कर दिया है, उसी के रिगार्डिंग चर्चा करने वाले हैं। चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों, अगर हम बात करें आरआरबी कैलेंडर की, तो देखिए इन चार पोस्टों के लिए आरआरबी ने अपना कैलेंडर जारी किया है। एएलपी के लिए, आरपीएफ एसआई के लिए, आरपीएफ कांस्टेबल का भी नोटिफिकेशन नहीं आया है, आरपीएफ एसआई, टेक्नीशियन और जेई। काफ़ी अच्छी न्यूज़ है और सभी के लिए, क्योंकि सारे एग्जाम जब हो जाएंगे तो जाहिर सी बात है एनटीपीसी और ग्रुप डी जो आगे आने वाला है उनको भी फिर जल्दी मौका मिलेगा। नहीं तो अगर यही एग्ज़ाम कई कई महीने लगातार चलते तो फिर एनटीपीसी भी डिले होता। और उम्मीद हो चुकी है कि रेलवे थोड़ा सा अपना प्रोसेस को स्पीड में ले रहा है और इस वजह से आप उम्मीद रख सकते हैं एनटीपीसी भी इसके बाद ही। ठीक है दोस्तों, तो इसके बाद जो आपके एग्ज़ाम होंगे वो आपका जो एग्ज़ाम कैलेंडर आएगा वो कहीं ना कहीं आरपीएफ कांस्टेबल और आपका एनटीपीसी ग्रेजुएट और अंडर ग्रेजुएट और ग्रुप डी, ग्रुप डी के आते ही हो सकता है एक ये तीनों भी नोटिफिकेशन एग्जाम कैलेंडर एक साथ आ जाए। एलपी की बात करें तो पच्चीस ग्यारह दो हज़ार चौबीस से उनतीस ग्यारह दो हज़ार चौबीस, लगभग चार दिन में सी बी टी वन इसका करा लिया जाएगा। फिर इसका C B T two trade test वगैरह भी होगा। इसके बाद आर पी एफ एस आई दो बारह दो हज़ार चौबीस से पाँच बारह, ठीक है, ये भी दो तीन दिन में करा लिया जाएगा। टेक्नीशियन, टेक्नीशियन छब्बीस बारह से सोलह बारह से छब्बीस बारह, यानी कि मात्र आप कहीं दस दिन में करा लिया जाएगा। ठीक है, तो जाहिर सी बात है कहीं ना कहीं इतने ज़्यादा फॉर्म नहीं होंगे और अभी भी इसमें फॉर्म तो फिलअप हो रहे हैं, तो इस हिसाब से ये दस दिन में सेंटर वगैरह को बढ़ा करके, अगर देखिए गवर्नमेंट चाहे कुछ भी कर सकती है। आपको एग्ज़ाम जो है कहीं कहीं टाइम लगता है, इतना ज़रूरी नहीं है ये लगना, कहीं दो दो साल लगा रहे हैं भर्ती पूरी करने में। प्रोसेस चाहे तो वो कितने फास्ट कर सकते हैं। ठीक है, जेई ये आपका सोलह बारह से तेरह बारह दो हज़ार चौबीस C B T one exam होगा इसका। फिर इनके सी बी टी टू के आएंगे और टेक्नीशियन में तो आप सभी को पता है सी बी टी वन ही है, R P F S I का फिर फिजिकल वगैरह होगा। तो ये एग्ज़ाम कैलेंडर है और एक अच्छी न्यूज़ है रेलवे की तरफ से। ठीक है, अब इनकी प्रिपरेशन में आप लोग लग जाइएगा। जिन लोगों ने जो भी फॉर्म फिलअप किए हैं सिलेबस वगैरह देख करके अच्छे से आप लोग जोन वगैरह बता दीजिएगा किस जोन में कहाँ से किसने फॉर्म फिल फिलअप किया है। तो अब एनटीपीसी की अगर हम बात करें तो उसके लिए भी आप लग जाइएगा प्रिपरेशन में, क्योंकि इसके बाद जो है एनटीपीसी का ही नंबर आप लोगों का रहेगा। ठीक है दोस्तों, और कोई इन्फॉर्मेशन होगी तो इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को बता दिया जाएगा। चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।